आज का हिंखोज वर्ड आफ तर डे हैं इनकमपस जिसका हिंदी में अर्थ होता है सम्मिलित करना आईए अब देखते हैं इस वर्ड को ओरीजन कैसे हुआ इस वर्ड को सबसे पहले 1550 में रिकॉर्ड किया गया था यह वर्ड दो वर्ड से मिलकर बना है एन प्लस कमपस जहाँ पर एन का मीनिंग होता है जब इसमें कम को जोड़ा जाता है तो यह है to include within a scope और circumscribe so as to surround या फिर to enclose, to contain का sense देते है इस वर्ड को इंग्लिश में वर्प और हिंदी में क्रिया की रोप में यूज किया जाता है इंग्लिश में इसका मीनिंग होता है surround and have or hold within इसके synonyms है enclose, comprise, cover, embody, impress, incorporate, involve encompass के antonyms है exclude, free, release आईए अब देखते हैं इस sentence में इस वर्ड का use किस तरह से किया गया है The spirit of holy encompasses all communities and sections of society Holy का उत्सा समाज के सभी समुधायों और वर्गों को सम्मिलित करता है Thanks for watching this video अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो like करें, share करें और हमारे चैनल हिंखोज को YouTube पर सब्सक्राइब करना ना भूले Have a good day Thank you